omshanti. 21 नवंबर की शुरुआत में आज हम आज पहुँचे हैं और परमपिता परमात्मा कल के वरदान से ही रिलेटेड आज की बात कर रहे हैं। आज की बात क्या है? मन्सा और वाचा, ये दोनों के मेल से जादू मंत्र। तो परमात्मा कहते रहे हैं मन्सा और वाचा के मेल द्वारा जादू मंत्र करने वाले नवीनता और विशेषता सम्पन्न भवा। दुनिया थक चुकी है लोगों से काम करवाने के लिए, चिल्ला के भी ट्राई कर लिया, थोड़ा सा रोब दिखाकर भी ट्राई कर लिया, धमकी देके भी ट्राई कर लिया। परमात्मा कहते हैं और भी तरीके हैं। क्या? मन्सा और वाचा का जादू मंत्र। यह है नवीनता और विशेषता। मन्सा और वाचा दोनों का मिलन जादू मंत्र का काम करता है। इससे संगठन की छोटी छोटी बातें ऐसे समाप्त हो जाएँगी जो आप सोचेंगे कि ये तो जादू हो गया। क्योंकि विघ्न का बातें हैं कि जब हम किसी कुछ कहने की कोशिश करते हैं, नहीं मेरा ये भावना नहीं थी, मैंने ये सोच कर नहीं कहा था, तो आगे वाले को लगता है कि मेरे को बुद्धू समझता है, मुझे बेवकूफ़ समझता है, कि कह रहा है बहुत मिठाई से, मिठास से कि मेरा ये भाव नहीं था, लेकिन मुझे जो पता है इसकी जो वाइब्रेशन है ना, वो कह तो नहीं पाते, बहुत सारे लोग तो वाइब्रेशन को पहचानते नहीं है, लेकिन वो समझ जाते हैं कि ये अंदर से कुछ है और बाहर से कुछ और है। वो अंदर से कुछ मतलब वाइब्रेशन, आत्मा की एनर्जी कुछ और चल रही है, लेकिन मुख से वो बहुत प्यार से स्वीटली बात कर रहे हैं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि मन्सा और वाचा दोनों का मिलन जादू मंत्र का काम करता है। इससे संगठन की छोटी छोटी बातें ऐसे समाप्त हो जाएँगी जो आप सोचेंगे कि ये तो जादू हो गया, जो बहुत लंबे समय तक खींचातानी होती है कि इसने मेरे को ऐसा बोला, ये उसके बाद इसने कवर अप करने की कोशिश करी अपनी बातों को, और ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये लंबी क्यों चलती हैं? क्योंकि हम अंदर कुछ बाहर कुछ होते हैं। इस कारण से आज बहुत सारे संबंध होते हैं, वो जो जितने भी संबंध हैं आज दुनिया में हैं, चाहे घर के संबंध हो, चाहे बिजनेस के संबंध हो, चाहे आपके कॉर्पोरेट सेक्टर के संबंध हो, ये संबंध है एक तरीके से, चाहे गवर्नमेंट सेक्टर में हो, इनमें आज क्यों आपस में टकराव हो रहा है इस कारण से। तो मनसा शुभ भावना व शुभ दुआएँ देने में बिजी हो। बैकग्राउंड में क्या चल रहा हो हमारे बैकग्राउंड में हमारे चल रहा हो कि हमें औरों के प्रति अच्छा सोचना, अच्छा बोलना। जैसे क्या होता है, जैसे कि पर्दा खुलने से पहले हम क्या करते हैं, पीछे से ड्रेसअप करते हैं, अपना मेकअप करते हैं पूरा अच्छे से। ये भी वही चीज़ है कि किसी से मिलने से पहले, मतलब कि पर्दा खुलने से पहले, हम एक्ट में आने से पहले किसी के साथ में हम क्या करें, अपना मेकअप करें। किसका? मेकअप योर माइंड बोलते हैं ना। तो मेकअप योर माइंड मतलब अपने संकल्पों को शुद्ध करें किसी के प्रति, अपनी भावनाओं को और के प्रति हलचल में ना करके, चंचल ना बना करके हम इसको बिल्कुल क्लियर रखें। तो उससे क्या होगा, मन की हलचल समाप्त हो जाएगी। शुभ दुआएँ देने में बिजी हो तो मन की हलचल समाप्त हो जाएगी। दुआएँ तो देते हैं लोग, लेकिन कौन सी दुआएँ? शुभ दुआएँ। शुभ दुआएँ मतलब क्या हो गई?
किसी से मुझे कुछ चाहिए नहीं है, मैं उनको ये दुआएँ इसलिए नहीं दे रहा हूँ कि वो मेरे फ्रेंड बन जाए, मैं उनको इसलिए दुआएँ नहीं दे रहा हूँ कि वो मेरा फ़ायदा करते हैं, मैं उनको इसलिए दुआएँ नहीं दे रहा हूँ कि वो मेरा भला करते हैं, मैं उसके लिए दुआएँ नहीं दे रहा हूँ कि वो मेरे बिजनेस को एक्सेप्ट कर लें। नो, शुभ दुआएँ ये होती हैं जिसमें कि हम बिल्कुल क्लीन और क्लियर बिना कुछ इच्छा रखे हुए हम दुआएँ देते हैं। देने में बिजी हो तो मन की हलचल समाप्त हो जाएगी, मतलब एकदम प्योरेस्ट हो जाएगा मन। ट्राई तो करिए। पुरुषार्थ से कभी दिल शिकस्त नहीं होंगे, मतलब फिर हम थकेंगे नहीं। हम बाबा को बहुत याद करने की कोशिश कर रहे हैं, बहुत याद करने की कोशिश कर रहे हैं, meditation ही नहीं हो रही है। क्यों? क्योंकि ना हमने शुभ दुआएं किसी को दी हैं, लोगों से घृणा रखी हुई है, लोगों से नफरत रखी हुई है, लोगों के अंदर बुराइयां देखने की आदत पड़ गई है। ये चीज़ें होने से हमारी meditation नहीं होती, परमात्मा से लिंक अचानक एक सेकंड में नहीं जुड़ता है। तो परमात्मा कह रहे हैं शुभ दुआएं देना शुरू करो, ये जो घृणा है, नफरत है और उसे आपके अंदर जो नेगेटिव दिखती है वो सब कुछ आपका क्लियर होता जाएगा, आपकी purity बढ़ती जाएगी, वाइब्रेशन ऊंची होगी। तो आप ऊंची होगी वाइब्रेशन तो ऊंचा कौन? परमपिता परमात्मा। उनसे आपका योग नेचुरल लगना शुरू हो जाएगा। तो एंटीवायरस लगाइए अपने अंदर, शुभ भावना, शुभ कामना, शुभ कामना भावना दुआएं रखना शुरू करें। फिर परमात्मा कहते हैं संगठन में कभी घबराएंगे नहीं फिर, है ना। कौन मेरे बारे में क्या सोचता है, कौन मेरे बारे में बुरा तो नहीं सोचता है, मैं कुछ गलत तो नहीं बोल रहा हूँ। ये जो अपने अंदर जो कॉन्फिडेंस की कमी होती है वो इसलिए होती है क्योंकि हम औरों के बारे में हम बहुत कुछ सोच रहे होते हैं, ये ऐसा है वैसा है, इसलिए उनके साथ में बैठते हुए हमें एक जो होता है ना एक फीलिंग अंदर से कि हमारे हैं, वो फीलिंग नहीं आती क्योंकि हमने ही वो दरारें बना दी हैं बुरा सोच के औरों के बारे में। मन्सा वाचा की सम्मिलित सेवा से विहंग मार्ग की सेवा का प्रभाव देखेंगे। अगर दोनों कंबाइन कर दें तो हम जो हमारा जो प्रभाव होगा सेवा का वो और बहुत विहंग मार्ग मतलब कि इन्फिनाइट फॉर्म में होगा, बहुत बड़े तरीके से होगा। अब सेवा में इसी नवीनता और विशेषता से संपन्न बनो तो नौ लाख प्रजा सहज तैयार हो जाएगी। अब ये राज क्या है नौ लाख प्रजा का, ये आप आकर के तभी समझ सकते हैं जब आप brahmakumaris में सात दिन का कोर्स करते हैं। omshanti इसके साथ।